जय श्री कृष्णा। मैंने एक कप बाजरे का आटा लिया है, आधा कप गर्म पानी लिया है, एक चुटकी इसमें नमक डाला है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम आटे को गूंथेंगे। आटे को हाथ से अच्छी तरह से रगड़ के मसल लेंगे। इसकी पेड़ी बनाएंगे। गैस पे तवा रख देंगे, थोड़ा सा घी लगा देंगे। एक पॉलीथीन पर थोड़ा सा घी लगाएंगे। घी वाली साइड पे लोई को रख देंगे। पॉलीथीन को मोड़ के बेलन से उसकी रोटी बेल लेंगे। तवा अच्छे से गर्म हो गया है, रोटी को डाल देंगे। ऊपर से सिकनी शुरू हो गई है रोटी, पलट देंगे और दोबारा से पलट के गैस पे उलट पुलट करके रोटी अच्छे से सेक लेंगे। गैस पे हम दूसरी रोटी डालेंगे और इसी तरह से हम अपनी जितनी भी रोटी बनानी होगी सब रोटी बना लेंगे। ये हमारी रोटी सिक के तैयार हो गई है, उसके ऊपर घी लगा देंगे। ये देखिए, ये हमारी रोटी बिल्कुल फूली फूली बनी है। बाजरे की रोटी को हमने मक्खन, आलू की सब्जी और शक्कर के साथ परोसा है। शक्कर पे थोड़ा ऊपर पिघाल के घी डाल देंगे। घी डालने से शक्कर बड़ी टेस्टी लगती है बाजरे की रोटी के साथ।
ये हमारी गर्मा गर्म bajare ki roti बनके तैयार हो गई है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं किसी और नए वीडियो में। धन्यवाद।